अलो बच्चो कैसे आप सबी लोग आजम पढ़ने वाल हैं सेंगेंड किलास का यूनिट नाइन्थ जो कि एक स्टोरी है और बुक का नाम क्या बच्चो मेरी गोल्ड एंसी एर्टी की बुक चलिए इस स्टोरी को पढ़ना सुरू करते हैं सबसे पहले बच्चो हम देखेंग हैं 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 है दनंग में क्या लिखा लएक दब मैजिक और इच पॉर्डम को मैजिक का मतलग करता बच्चो जादुए बच्च क्या होता बच्च दलिया और पॉर्ड़ के किसको बोलते हैं बरतन को देखो इस लड़की ना जैसे बदेलिदे लिवाइन टी случае भूग है देर वार अलिटल गर्ल एक बार एक लड़की थी नेम तारा उसका नाम कहा था बच्चो तारा एक बार एक तारा नाम की लड़की थी शी लिव विट हर मदर और वह अपनी मा के साथ रहती थी मदर का मतलब बच्चो मा यह देखो बच्चो फोटो में भी एक लड़की है जिसका नाम तारा है और यह एक दिन जंगल में गई और उसे एक बुड़ी ओरत मिली चली आगे पढ़ते हैं दा ओल्ड वुमेन गेव हर अप पॉट और वो जो बुड़ी ओरत थी उसने एक बरतन दिया इसे दिया उस तारा नाम की लड़की को दिया और उस ओरत ने जो बुड़ी ओरत है उसने उस लड़की से का यह एक जादूई बरतन है magic pot का मतलब बच्चो जादूई बरतन it will cook porridge for you when you say cook pot cook यह तुमारे लिए दलिया बनाएगा जब तुम इससे कहोगी cook pot cook cook का मतलब क्या होता बच्चो बनाना pot क्या बरतन और cook यह क्या है यह उस बरतन को वो कहना है यह लड़की जब उससे कहीगी न cook pot cook जब पॉट है वो उसके लिए दलिया बनाना शुरू कर देगा और इच कहोती है बच्चो दलिया when का मतलब जब जब वह कहेगी you say जब भी तुम इस बरतन से cook pot cook बोलोगी तो यह तुमारे लिए दलिया बनाना शुरू कर देगा it will stop making porridge when you say stop or stop और यह जब खाना बनाना बंद कर देगा यह तुमारे लिए दलिया बनाना बंद कर देगा कब जब तुम इस से बोलोगी stop pot stop यह उस बोड़ी वरत ने उस छोटी सी लड़की को क्या दिया एक बरतन दिया pot दिया और वह एक जादूई बरतन था जैसे उससे बोलेंगे खाना बनाने के लिए तो वह खाना बनाने भी लग जाएगा और जब हो उससे मना कर देंगे खाना बनाने के लिए तो खाना बनाना बंद भी कर देगा चलिए अब इस इस स्टोरी को आगे पढ़ना शुरू करते हैं Tara was very happy और तारा बहुत खुश थी, very happy का मतलब बच्चो बहुत खुश होना, she ran to her mother and said, mother, we will no longer be hungry as I have got a magic pot, और उसने वे दोड़ती भी गई, she ran का मतलब वे दोड़ी, हर mother, अपनी मदर के पास and said, और अपनी मा से बोला, क्या बोला, we will no longer be hungry, अब हम कभी भी भूंके नहीं रहेंगे लंबे समय के लिए, no का मतलब कभी भी longer मतलब लंबे समय के लिए, hungry का मतलब भूंका रहना, as I have got a magic pot, अब हमारे पास एक जादूई बर्तन है, magic pot मतलब क्या बच्चो, जादूई बर्तन, Tara said to the pot, Tara ने pot से बोला, उस बर्तन से बोला, cook pot cook, and the pot cooked porridge, तारा ने pot से क्या बोला बच्चो, cook pot cook, और वह क्या करने लग गया, porridge बनाना शुरू कर दिया, cook का मतलब बनाना, क्या बनाना, खाना बनाना, porridge क्या था बच्चो, डलिया, तो वह जो जादूई बर्तन है, वह बच्चो अपने आपी खाना बनाना शुरू कर देता है, our mother was very happy, and they both ate porridge, और उसकी मदर जो थी, वह बहुत खुस हो गई थी, happy का मतलब बच्चो, खुस हो ना, they both ate porridge, और उन दोनों ने ही क्या खाया, दलिया खाया, both का मतलब बच्चो, दोनों ही, eight का मतलब खाना, porridge का मतलब दलिया, they का मतलब उनोंने, उनोंने, दोनोंने दलिया, खालिया, one day, एक दिन, when Tara had gone out, एक दिन तारा जब कहीं बाहर गई थी, gone out का मतलब, कहीं दूर घर से बाहर गई थी, हर mother felt hungry, और उसकी मदर को क्या लग रही थी, भूख लग रही थी, या भूख की मैसूस हो रही थी, felt का मतलब बच्चो मैसूस होना, hungry का मतलब भूख, भूख मैसूस होना, या भूख लगना, she said to the pot, और उसने जादूई बर्तन से, क्या बोला, sad का मतलब बच्चो बोलना, cook, pot, cook, the pot started cooking porridge, और वह cook जो पॉख जो पॉख जो बच्चो उसने क्या करा, दलिया बनाना शुरू किया, started का मतलब शुरू करना, cooking का मतलब पकाना, porridge का मतलब दलिया, दलिया आगे पढ़ते है after eating it, her mother said, do not cook pot, और जब उसकी मान ने दलिया खा लिया, उसके बाद उसने pot से बोला, अब पकाना बंद कर दो, but the pot went on cooking, पर जो पॉख ता बच्चो वो जादूई बर्तन, उसने खाना बनाना जारी रखा, क्यों जारी रखा, क्योंकि उसकी मदर ने, तारा की मदर ने गलत word बोला था, उसकी माने क्या बोला, do not cook pot, जब कि उसे क्या बोलना चीए ता, .Just stop pot stop, उसकी मदर को बोलना था, stop pot stop अर उसमें क्या बोला, do not cook pot, यह उसने गलत सब बोला, इसलिए जो ज़य जारी बरतन था खाना बनाने लग गया, और उसने खाना बनाना नहीं रोका, स्टर्टेट स्पाइलिंग औँ गूर्छ निकाँ न लगगा रैलने हैं पर्स भी सलना पीडेभर भी मदर पूर्ड्केश पकारा आउट अगें फिर से 6 वारत गारा वेट डू नाट एनीमोर और इसमें जादू भी बरतम से क्या वहला आप तुम उसे और मत पकाओ पर वह फिर से वह गलत वर्ड बोल रही थी उसे बोलना था stop pot stop कैसे बोलना था उसे बट दफ प डीड नॉट शॉप वह फॉप नहीं हो रहा था अर ने जो है रहा नो हो फैलता ही जा रहा था उसके पीछे पीछे जल्द ही जो पौरीज था वह सब जगे ही पहुँच गया था और पूरे गाउन ने उसे देख लिया था विलेज का मतलब गाउने और वोल का मतलब पूरे गाउने उस दलिया को फैलते हुए देखा और वह पौरीज खाने के लिए दोड़े उसने क्या देखा बच्चो जो सड़क थी वह पूरा ही दलिया से भरी पड़ी थी रोड क्या होता बच्चो सड़क होती है शो का मतलब देखना शी का मतलब उसने उसने देखा she ran home और वह दोड़कर घर गई as fast as she could जितना वह भाग सकती थी उतना तेजी से दोड़कर वो घर भागी she heard her mother shout और उसने अपनी मदर को चिलाते हुए सुना heart का मतलब बच्चे सुनना, shout का मतलब चिलाना Tara the pot is cooking and it will not stop और उसकी मदर ने Tara से क्या बोला तारा ये जो बरतन है ये लगातार दलिया को पकाता ही जा रहा है और ये रूप नहीं रहा है cooking का मतलब बच्चो पकाना Tara called out stop pot stop and it stop cooking porridge देखा बच्चो तारा ने क्या बोला stop pot stop जबकि उसकी मदर जो है वो गलत वर्ड बोल रही थी इसलिए वो दलिया बनना जो है और रूप नहीं रही थी तो बच्चो ये स्टोरी खतम हो गई है चलिए अब मिलेंगे अगली स्टोरी या पोयम में जब तक हम देखते हैं हमने इसमें नए वर्ड क्या सीखिए मैजिक का मतलब बच्चो जादुई, कुक का मतलब पकाना, पौरिज का मतलब दलिया, स्पाइलिंग का मतलब फैलना, भोल का मतलब पूरा, विलेज का मतलब गाउं तो बस्तो चलिए आप मिलेंगे अगली स्टोरी या पोयम में